आज हम सब महाराष्ट्र की रैली में हैं। मुझे इस बात का निश्चित रूप से हमेशा रंज रहता है, जब महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी और जब देवेंद्र फडणवीस जी मुख्यमंत्री थे, जैसा कि विनय जी कह रहे थे, विनय जी ने कहा कि एक जमाना था विदर्भ के साथ अन्याय होता रहा और एक धारणा बन गई थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का चिंतन क्या है? भारतीय जनता पार्टी समग्रविकास और संतुलितविकास में भरोसा करती है। हमारे नेता नरेंद्र मोदी का भी यही संदेश है, सबका साथ सबका विकास, समग्रविकास और संतुलितविकास। और मुझे इस बात का गर्व है कि जब देवेंद्र फडणवीस जी हमारे महाराष्ट्र राज्य के मुख्यमंत्री थे, उस समय उन्होंने समग्रविकास और संतुलितविकास की कल्पना को सिद्ध करके दिखाया। आज महाराष्ट्र का कोई भी कोना ऐसा नहीं है जो ये कह सके कि देवेंद्र फडणवीस की सरकार के समय महाराष्ट्र के इस कोने के साथ पक्षपात हुआ है। केंद्र सरकार की भी योजनाएं, राज्य सरकार के भी अपने इनिशिएटिव, जिन्होंने महाराष्ट्र को एक नई दिशा देने का सफलतम प्रयत्न किया। मुझे ध्यान है, मैं उस समय भी ग्रामीण विकास मंत्री था, देवेंद्र जी मेरे मित्र हैं, हम लोग हमेशा मिलते रहते थे। जलयुक्त शिवार जो कार्यक्रम था, उसने एक तौर से महाराष्ट्र के ग्रामीण क्षेत्र में, जल संरक्षण के क्षेत्र में, वर्तमान आवश्यकता के क्षेत्र में जो काम किया, उसके लिए देवेंद्र फडणवीस जी का जितना अभिनंदन किया जाए, मैं समझता हूं उतना अभिनंदन ही कम है। हर मोर्चे पर देवेंद्र फडणवीस जी की सरकार निश्चित रूप से सफल हुई। लेकिन बीच में एक समय आया और ऐसी परिस्थिति खड़ी हो गई, हम दल सबसे बड़े थे, वोट हमें सबसे ज्यादा मिले थे, लेकिन हमारे एलाइज भटक गए पद के लालच में, मुख्यमंत्री के मोह में, और उद्देश्यहीन एक अलायंस महाराष्ट्र में बन गया। आज तीन दलों की सरकार महाराष्ट्र में है, लेकिन महाराष्ट्र की क्या हालत हो रही है? इस सरकार के नेतृत्व में महाराष्ट्र को देवेंद्र फडणवीस जी के नेतृत्व में जो खड़ा करने का प्रयास किया था, जो एक विकास की फसल लहरा रही थी, उसको तहस नहस करने का काम वर्तमान की सरकार कर रही है।